बिस बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज हम वड़ा पाव बनाएंगे और उस वड़ा बनाएंगे और उसके साथ हरी चटनी, लाल चटनी और सब सब चीज़ मैं आपको बनाना बताऊंगी। इसके लिए स्टेप बाय स्टेप फॉलो करें तो जब भी आपका वड़ा पाव बिल्कुल परफेक्ट बनेगा। उसके लिए एक कप बेसन लेना है और उसमें डालना है आधा टीस्पून नमक और एक चुटकी सोडा है, बेकिंग सोडा, वो ऑप्शनल है, अगर आप डालना चाहें तो डालें, नहीं तो ना डालें। और थोड़ा थोड़ा पानी डाल के लम्स फ्री इसका बैटर बनाकर तैयार करना है, एक साथ पूरा पानी नहीं डालना है। और ये देखिए इस तरह से थोड़ा थोड़ा डालते हुए मिक्स करेंगे तो इसमें कोई लम्स नहीं पड़ेगा। और ये देखिए इस तरह से बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं रखना है बेसन को और बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं रखना है। तो ये विक्स विस्क से आप करेंगे तो इससे बिल्कुल भी लम्स नहीं बनता। और ये देखिए बिल्कुल परफेक्ट कंसिस्टेंसी का हमारा बैटर बनकर तैयार है। और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ कि इसको कम से कम आधे घंटे का रेस्ट देना बहुत ज़रूरी है बेसन को, ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। अगर आप रेस्ट नहीं देंगे तो वड़ा इतना अच्छा नहीं बनेगा। तो इसके लिए सबसे पहले बेसन को साइड में रख दें। सात हरी मिर्च लेंगे, छः से सात लहसुन लेंगे और एकदम छोटा सा टुकड़ा अदरक का लेंगे। देखिए बहुत ही छोटा सा है, ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं लेना है। इसे हम ग्राइंडर जार में डालेंगे और बिना पानी डाले हम इसको इस तरह से इसका पेस्ट बनाएंगे। जब इस तरह से पेस्ट बन जाए तो इसमें से हम आधा इसमें निकाल लेंगे एक कटोरी में। इसका इसका इस्तेमाल हम वड़ा बनाने में करेंगे। ये देखिए इस तरह से इतना हमने निकाल लेना है और जो इसमें बचा हुआ है थोड़ा सा इसके साथ हम थोड़ी फिर हम इसमें एक मुट्ठी भर के यहाँ पर देखिए फ्रेश हरा धनिया डालेंगे और इसके साथ थोड़ा सा पानी हम ऐड करेंगे और आधा टीस्पून नमक डालेंगे। नमक आप टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और बिल्कुल इसको स्मूथली ग्राइंड करना है। बिल्कुल ये बारीक सा पेस्ट बनकर तैयार है। ये हमारी green chutney बनकर तैयार है, स्पाइसी और तीखी सी। फिर बस ये चटनी को हम साइड में रखेंगे और वड़े की प्रिपरेशन करेंगे। तो यहाँ पर एक पैन में हम एक टेबल स्पून के करीब तेल डालेंगे और तेल को अच्छे से गर्म होने देंगे। और इसमें आधा टीस्पून डालेंगे राई और छः से सात यहाँ पर कड़ी पत्ता लेंगे और इसको राई को अच्छे से चटकने देंगे। और राई जब तक अच्छे से नहीं चटकेगी तो इसका फ्लेवर जो है तो तेल में अच्छे से रिलीज़ नहीं होगा। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि आपने राई को अच्छे से चटकने देने हैं। जब ये अच्छे से चटकने लगे फिर हम इसमें वन फोर टीस्पून डालेंगे हल्दी पाउडर और उसके साथ जो यहाँ पर हम लहसुन, अदरक और मिर्ची का जो पेस्ट हम बचा कर रखे थे साइड में वो पूरा ऐड कर देंगे। फिर यहाँ पर हम चटनी ऐड करेंगे लहसुन, मिर्ची और अदरक वाली। तो फिर इसे अच्छे से भूनना है जब तक कि लहसुन का और मिर्ची का बिल्कुल भी कच्चापन ना रहे। जब ये अच्छे से भुन जाए तो फिर हम इसमें ऐड करेंगे नमक। नमक हम एक टीस्पून ऐड करेंगे। आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं।
तो फिर नमक भी इसमें अच्छे से मिक्स हो जाएगा। फिर हम इसमें ऐड कर देंगे आलू बॉईल किया हुआ। उसे थोड़ा सा मैश कर लेना है हाथों से ही, बस बहुत ज़्यादा बारीक इसे मैश नहीं करना है। तो तीन मीडियम साइज़ के बॉइल्ड आलू है यहाँ पर। तो वड़े में थोड़ा सा आलू आता है, थोड़ा बड़ा बड़ा टुकड़ा तो वो अच्छा लगता है तो इसके लिए बहुत ज़्यादा इसे मैश ना करें। और बस इसे मीडियम फ्लेम पे तब तक मिक्स करेंगे जब तक कि ये आलू मसाले में अच्छे से मिक्स नहीं हो जाता। और बस इसे लगातार चलाते रहेंगे, नहीं तो ये नीचे से लगने लगेगा और इसका टेस्ट ख़राब हो जाएगा। बस फ्लेम को मीडियम टू लो रखना है और इस तरह से देखिए मिक्स करते हुए पकाएँगे तो ये बस दो से तीन मिनट में ही अच्छे से मिक्स हो जाएगा और ये कुक कुक भी हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए आलू मसाले में बहुत ही अच्छे से मिक्स हो गया है। तो बस इसको इस स्टेज पे हमने फ्लेम को ऑफ़ करना है और इसे हम एक बोल में ट्रांसफ़र करेंगे और दो से तीन मिनट तक इसे बस ऐसे ही छोड़ देंगे। एकदम गरम गरम में हमने इसमें हरा धनिया नहीं ऐड करना है, नहीं तो हरा धनिया का कलर बिल्कुल चेंज हो जाएगा। तो इसके लिए थोड़ा सा इसे ठंडा होने देना है और जब ये थोड़ा सा ठंडा हो जाए फिर हम इसमें ऐड करेंगे दो टेबल स्पून के करीब बारीक कटा हुआ हरा धनिया। और हरा धनिया डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और इसे हम वड़े का शेप देंगे। आपने जितना बड़ा या छोटा वड़ा बनाया ये आपके ऊपर है कि आप कितनी बड़ी साइज़ रखना चाहते हैं। तो यहाँ पर ये देखिए इस तरह से मीडियम साइज़ का वड़ा मैं बनाकर तैयार करूँगी। ये देखिए इस तरह से एक बनाकर तैयार करेंगे, इस तरह से सारे वड़े बनाकर तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए तकरीबन नौ वड़ा बनकर तैयार हुआ है तीन आलू में। तो इस यहाँ पर हरी मिर्च लेंगे तो हरी मिर्च तेल में डायरेक्ट ना डालें क्योंकि ये फट जाती है। तो यहाँ पर हल्की सी इसकी नोक जो ये है ना, बस इतना ही हटाना है। और इस तरह से तेल को हम गरम करेंगे मीडियम आंच पर, बहुत तेज़ गरम नहीं करना है। और इस तरह से मिर्ची इसमें डालेंगे और बस ये देखिए इस तरह से थोड़ा थोड़ा हिला के इससे फ्राई कर लेंगे। तो मिर्ची फ्राई हो गई है और ये जो बेसन है इसे बस हमने इस तरह से मिक्स करना है और हाथ से इस तरह से डालते जाएंगे। तो ये देखिए जो इससे हम लाल चटनी बनाकर तैयार करेंगे। तो आपने जितनी चटनी बनाना है उस हिसाब से इसमें बेसन ऐड कर दे। तो ये देखिए इस तरह से डालने के बाद हम इसे एक से डेढ़ मिनट तक ऐसे ही छोड़ देंगे और एक से डेढ़ मिनट बाद हम इसे चलाएंगे और इसको बिल्कुल गोल्डन और क्रिस्पी होने तक फ्राई करेंगे। तो ये क्रिस्पी रहेगा जब भी हमारी चटनी बहुत ही अच्छी सूखी सूखी और क्रिस्पी चटनी बनकर तैयार होगी। तो यहाँ पर ये देखिए इस तरह से इस तरह से हम निकाल लेंगे। जब वो क्रिस्पी हो जाए फिर हम इसमें एक एक वड़ा डिप करेंगे बेसन में और ऑयल में डालते जाएंगे। तेल बहुत तेज़ गरम नहीं होना चाहिए, अगर तेज़ गरम हो तो इसे आप थोड़ा सा कम कर दें और बस इस तरह से डिप करके डालते जाएंगे और दो से तीन मिनट तक बस इस तरह से ही छोड़ देंगे।
और दो से तीन मिनट बाद ही हम इसकी साइड को चेंज करेंगे, डायरेक्ट चेंज नहीं करना है, नहीं तो इसका शेप ख़राब हो जाए, हो जाएगा। और ये देखिए इस तरह से उलट पलट के दोनों तरफ से बस हल्का सा गोल्डन कलर आने तक फ्राई करेंगे। वड़े का कलर बहुत ज़्यादा डार्क नहीं होता है तो इसके लिए बस हल्का सा गोल्डन और क्रिस्पी कर लेंगे, बहुत ज़्यादा इसे डार्क गोल्डन नहीं करेंगे। बहुत ज़्यादा डार्क गोल्डन बिल्कुल अच्छा नहीं दिखता है वड़ा, तो इसके लिए बस लाइट सा गोल्डन होने तक फ्राई कर लेंगे। और इसके साइड में जो एक्स्ट्रा बेसन लगा हुआ है तो इसे आप निकालने के बाद निकाल लें, रिमूव कर लें। और यहाँ पर ये देखिए सारा हमारा ये वड़ा भी फ्राई होकर तैयार हो गया है। यहाँ पर जो हरी मिर्च हम फ्राई करे थे इस पर हल्का सा नमक स्प्रिंकल करेंगे। और यहाँ पर हम sukhi laal chutney बनाने के लिए यहाँ पर देखिए दो तीन लहसुन भी फ्राई करना है साथ में बेसन में। और फिर इस तरह से हम इसमें ये पूरा बेसन ऐड करेंगे। और यहाँ पर हम आधा टीस्पून डालेंगे कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। और बस इसका बिल्कुल बारीक सा पाउडर बनाना है। और ये ज़बरदस्ती हमारी लाल चटनी सूखी, जो कि बहुत ही टेस्टी लगती है वड़े पाव से, तो ये भी तैयार है। ये मिर्ची भी फ्राई होकर तैयार है और यहाँ पर हमारी green chutney भी तैयार है। तो सारी चीज़ तैयार है। बस अब हम, हम वड़े पाव को असेंबल कर लेंगे और इसे सर्व कर लेंगे। सर्व करने के लिए एक तरफ़ हमने green chutney अच्छे से लगाना है। आप जितना भी तीखा पसंद करते हो उस हिसाब से लगाएं। और यहाँ पर वड़ा रखेंगे और यहाँ पर ढेर सारी लाल चटनी रखेंगे। तो बस ये तैयार है। इसमें एक मिर्ची लगाएंगे और ये ज़बरदस्त सा वड़ा पाव बनकर तैयार है। इस तरह से हम सारे बनाकर तैयार कर लेंगे। आपने जितना सर्व करना है उतना इसे बनाएं और रखें और थोड़ी सी लाल चटनी और मिर्ची के साथ सर्व करें। तो उम्मीद करती हूँ कि आपको वड़ा पाव की ये रेसिपी पसंद आई होगी। आप ज़रूर से मेरे बताए हुए मेथड से ट्राई करें, इंशाल्लाह आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। अगर आपको रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलें और मुझे अपनी दुआओं में याद रखिए। मिलती हूँ एक और रेसिपी के साथ, जब तक कि अपना बहुत सा ख्याल रखिए। Thank you, अल्लाह हाफिज़।